मैं राधिका आप सबका स्वागत करती हूँ अपने एक न्यू व्लॉग में और उम्मीद करती हूँ मेरे व्लॉग्स आपको अच्छे लग रहे होंगे और रिक्वेस्ट भी करती हूँ, अगर अच्छे लग रहे हैं तो लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूला करिए। जय माता दी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग बहुत बढ़िया और मज़े में होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो आज के व्लॉग की शुरुआत होने जा रही है मॉर्निंग से ही और बच्चों के लिए लंच के लिए मैं बनाने लगी हूँ यहाँ आलू के पराठे। ब्रेकफास्ट में बनाऊँगी इनके लिए बनाना शेक, क्योंकि ना सुबह सुबह ये इनके साथ में होता है कि सुबह सुबह ये खा ही नहीं सकते ब्रेकफास्ट में, पराठा पूड़ी कुछ भी नहीं खाते, बोलते इतनी जल्दी ना सुबह सुबह कौन खाता है मम्मा। तो फिर मैं इनके लिए ना बनाना शेक बना देती हूँ, तो वो थोड़ा सा उसमें दो तीन बादाम डाल देती हूँ, तो वो थोड़ा सा हैवी भी हो जाता है, हेल्दी भी हो जाता है, तो बस इनका पेट भी फिल हो जाता है और ज़बरदस्ती भी बच्चों के साथ में ना खाने के लिए नहीं करनी चाहिए। शेक में तीन चार बादाम डाल देती हूँ तो वो हेल्दी हो ही जाता है। और चलो अच्छा है, खुशी खुशी जो बच्चे खाते हैं ना वो ही शरीर को लगता है, वरना ज़बरदस्ती जो करने से खिलाया जाता है ना वो बॉडी को लगता भी नहीं है। तो यहाँ मैंने उनका लंच रेडी कर दिया है और किट्टू को तो मैंने बनाना शेक दे दिया है। ये रखा हुआ है आरू का, क्योंकि आरू अभी तैयार हो रहा है, शूज़ पहन रहा है, तब तक उसका लंच बॉक्स भी रेडी हो गया है। दोनों का ही लंच बॉक्स रेडी कर दिया है मैंने और अभी टाइम हो रहा है पौने सात बज रहे हैं इस टाइम पे। तो अभी तक मैं झाड़ू पोछा क्लीनिंग सब कुछ कर चुकी हूँ, लेकिन बस नहाना बाकी रह गया था, नहा नहीं पाई हूँ आज मैं। उठी तो आज भी मैं टाइम से ही थी पाँच बजे, लेकिन अब सर्दियाँ हो गई हैं ना तो टाइम थोड़ा जल्दी निकल जाता है। तो मुझे लग रहा था नहाना थोड़ी देर में हो जाएगा, बच्चों का ना ब्रेकफास्ट और लंच लेट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ बच्चों को रेडी करके सब कुछ मैंने दे दिया है। अब बनाने लगी हूँ मैं अपने लिए ड्रिंक। वैसे तो सुबह ही मैं ये ड्रिंक कंज्यूम कर लेती थी अपनी, लेकिन अभी काम करने का मुझे रहता है कि फ़टाफट से ना काम हो जाए और बच्चों का काम ख़त्म हो जाए, उसके बाद में अब मैं बिल्कुल फ्री हूँ जब तक हस्बैंड ऑफिस नहीं जाएंगे और वो साढ़े आठ बजे के अराउंड मैं उनका खाना पीना बनाना शुरू करती हूँ, तब तक मेरे पास टाइम होता है। अब मैं आराम से दस पंद्रह मिनट में अपना ड्रिंक ख़त्म करूँगी और ड्रिंक में मैं शहद और नींबू लेती हूँ। यहाँ आरू भी बिल्कुल रेडी हो चुका था तो उसको भी मैं बनाना शेक दे दूँगी। और इधर मैं कुकर में उबालने के लिए रख रही हूँ पालक, क्योंकि इनके लंच के लिए ना मुझे पालक पनीर की सब्ज़ी बनानी है। अब मैं अपना ड्रिंक रेडी कर लूँगी और ड्रिंक में लेती हूँ मैं नींबू का रस और थोड़ा सा शहद। तो मैं अब आराम से बैठ के पंद्रह बीस मिनट में अपना ड्रिंक फिनिश करूँगी। उसके बाद मैं वापस आऊँगी किचन में, क्योंकि अभी मेरे पास टाइम होता है, एक डेढ़ घंटे का करीब टाइम होता है, क्योंकि नौ बजे ऑफिस जाते हैं तो फिर मैं आठ बजे के अराउंड अपना काम करना शुरू करती हूँ किचन का। तो इधर थोड़ा से बर्तन पड़े हुए थे तो उनको भी मैं वॉश कर दे रही हूँ।
सिंक की साइड में जब भी मुझे कुछ काम होता है ना, हाथ धोने होते हैं या फिर कुछ भी करना होता है तो दो चार बर्तन जो भी होते हैं सिंक में, वो मैं साथ के साथ ही निपटा देती हूँ, जिससे क्या होता है कि ज़्यादा बर्तन हो नहीं पाते हैं। तो ज़्यादा बर्तन जब दिखते हैं ना सिंक में तो थोड़ा सा हमें आलस आता है कि थोड़े से और हो जाएँ, थोड़े से और हो जाएँ तो थोड़े से भी बर्तन होते हैं तो मैं उनको साथ के साथ ही साफ़ कर देती हूँ। पालक तो मैंने उबाल लिया है, लेकिन अब ये मना कर रहे हैं कि पालक की सब्ज़ी नहीं लेकर जाऊँगा मैं, मेरे लिए भी आलू के पराठे ही बना दो और मैं भी आलू के पराठे लेकर जाऊँगा। तो होता है ना कभी कभी जब हम दूसरे को देखते हैं ना खाते हुए या फिर इन्होंने देख लिया था बच्चों के लिए लंच में मैं आलू के पराठे बना के रख रही थी और वैसे भी काफ़ी टाइम हो गया है तो ना आलू के पराठे बने नहीं थे तो उनका भी मन कर गया है आलू के पराठे ले जाने का ही तो आज ऑफ़िस वो आलू के पराठे ही लेकर जाएँगे। पालक को पीस कर मैं अभी फ्रिज में रख दूँगी तो देखूँगी शाम को बनाऊँगी या फिर कल सुबह बनाऊँगी, क्योंकि शाम के टाइम पे ना हमारे यहाँ खाना थोड़ा सा कम रहता है तो फिर देखते हैं। और इधर लंच में मैं उनके लिए रखने लगी थी दही और हरी वाली मैंने चटनी बनाई है, लेकिन अब वो मना कर रहे हैं कि उनको हरी चटनी भी नहीं ले जानी। बच्चों के लिए मैंने अचार के साथ रखा है तो उनको भी आम का अचार ही लेकर जाना है। वैसे इनको आम का अचार ना एक्चुअली कम पसंद है, लेकिन अब हो गया है, आज इनका मन कर गया है कि अचार जिस तरीके से मैंने बच्चों के लिए रखा है ना लंच बॉक्स, उसी तरीके से सेम ही इनको ले जाना है ऑफ़िस। लंच बॉक्स रेडी करके मैंने उनके बैग में रख दिया है और इधर बनाने लगी हूँ मैं अपने लिए और उनके लिए बनाना शेक। और वैसे तो ना सुबह ही मैं हम चारों के लिए बनाना शेक इकट्ठा ही बना लेती हूँ, लेकिन आज केले कम थे तो रात के जो केले थे तो तीन ही बचे हुए थे तो उनको मैंने बनाना शेक बच्चों को दे दिया था। अभी फिर केले वाला आ गया था, एक्चुअली ना उसको हमने लगा रखा है तो वो महीने और पंद्रह दिन के हिसाब से पैसे ले लेता है, तो फिर केले दे गया था तो फिर यहाँ मैं अपने लिए और उनके लिए दोनों के लिए बना रही हूँ। यहाँ छाना दूध मैंने इसलिए है क्योंकि मैं बिल्कुल भी मलाई नहीं खा सकती, ये तो खा लेते हैं लेकिन मुझे भी पीना है, इसलिए मैंने मलाई को साइड से हटा दिया है।
यहाँ उनका बनाना शेक भी रेडी हो गया है, ब्रेकफास्ट भी रेडी हो गया है। तो ब्रेकफास्ट में मैंने पराठा, दही और बनाना शेक दिया है। वैसे तो बोलते हैं कि दोनों चीज़ ना नुकसान करती हैं, लेकिन इनको डाइजेस्ट हो जाता है क्योंकि इनको बचपन से ही हैबिट है दही, दूध, मट्ठा ये सब कुछ खाने की। यहाँ मैं हमेशा की तरह ही अपना रूटीन फॉलो करती हूँ कि वो अपना ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। इधर मैं पी रही हूँ चाय, क्योंकि आज थोड़ा सा लेट हो गया था ना तो मैंने सुबह चाय पी ही नहीं पाई थी। फिर उसके बाद मिल रही हूँ मैं फिर मिल रही हूँ मैं आपको दोपहर के टाइम पर और यहाँ जाने लगी हूँ मैं और किट्टू मार्केट, क्योंकि आज मुझे ना वूलन सूट्स लेकर आने हैं। तो मतलब ऊन वाले जो होते हैं ना वो तो हैं मेरे पास में, लेकिन फैब्रिक वाले सूट्स मेरे पास नहीं हैं। तो बस अभी ना मुझे दुपट्टे के साथ वाले सूट्स का ना भूत सवार है, तो हर एक सूट में ना मुझे दुपट्टा चाहिए होता है। तो यहाँ मैं सूट लेने के लिए मार्केट आ गई थी और इस वाली शॉप पर ना बड़े सही फैब्रिक्स मिलते हैं और मैंने यहाँ से काफ़ी सारे सूट्स ख़रीदे हैं, जो कि मैं दिखाऊंगी आपको घर चलने के बाद में और यहाँ से निकलने के बाद में। देख रहे हो ना आप, ये ये वाला सूट भी मैंने ख़रीदा है, ये जो दिखा रहे हैं भैया ये वाला सूट भी मैंने ख़रीदा है, लेकिन इसमें हल्का सा मिसप्रिंट निकला है तो इसको मैं चेंज करने के लिए जाऊंगी, मैंने वहाँ ध्यान ही नहीं दिया। तो यहाँ जी हमने अपने चार सूट ख़रीदे थे। और तो कुछ हमने लेना नहीं था, सिर्फ सूट्स ही लेने थे। तो यहाँ हमारी शॉपिंग हो गई है ख़त्म सिर्फ सूट्स लेने के बाद में। और दिन होते हैं बहुत छोटे, तो अंधेरा होने को आ गया है, जबकि हम दोपहर में आए थे दो बजे के अराउंड, लेकिन अभी पाँच बज गए हैं और मार्केट में कब कैसे टाइम निकल जाता है पता ही नहीं लगता है। तो इधर ना ये लगाती हैं गोलगप्पे की ठेल, तो यहाँ वैसे किट्टू को गोलगप्पे खाना पसंद नहीं है, लेकिन इनके गोलगप्पे उसको पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो यहाँ मैंने और किट्टू ने खाए थे गोलगप्पे। फिर हम पहुंच गए हैं चाहत के घर पे। इसको तो आप जानते ही हो, किट्टू की फ्रेंड है और इसकी मम्मा मेरी दोस्त हैं। तो यहाँ हम इनको सूट्स दिखा रहे थे, चाहत को दिखा रहे थे, उसकी मम्मा तो बना रही थी हमारे लिए चाय। तो बस मैं उसको सूट्स दिखाने लगी थी। इसका घर ना रास्ते में पड़ता है, तो रास्ते में हमें मिल गई थी। तो उसने बोला कि आंटी ना आप घर बस घूमती हुई जाओ। तो उसको भी मेरे सारे सूट्स ना बड़े पसंद आए और मुझे खुद को भी बड़े अच्छे लग रहे हैं सूट्स। मैं दिखाऊँगी आपको व्लॉग में। और ये उसका छोटा भाई है जो कि कर रहा है मस्ती।
घर आते आते टाइम हो गया था साढ़े छः बजे का तो बस घर आते ही मैंने सबसे पहले हाथ मुँह धो के अपना दीपक जलाया है, क्योंकि साढ़े छः बज गए थे ना तो पूजा पाठ का टाइम हो ही रहा था तो यहाँ मैंने जल्दी से अपना सिर्फ़ हाथ मुँह ही धोया है। वैसे मैं हमेशा ही लौटने के बाद मैं नहाती हूँ, लेकिन टाइम एक्चुअली ना लेट हो रहा था और ये भी ऑफ़िस से आने वाले थे तो इनको पता लग जाता कि हम मार्केट से लेट आए हैं तो फिर <laughs> थोड़ा सा डांट भी पड़ती। तो यहाँ अंदर दीपक जलाने के बाद मैं शाम के टाइम पे मैं तुलसा माँ का दीपक ज़रूर जलाती हूँ। उसके बाद दिखा रही हूँ जी मैं आपको अपने सूट्स। तो एक सूट ये था मेरा, इसमें साइड से ना ये बॉर्डर भी दे रखा है तो कुर्ती मैं कहाँ यूज़ करूँगी वो देखते हैं। और इसकी ये बॉटम का फैब्रिक है कि इसका बेस ब्लैक था ना तो इसका बॉटम भी ब्लैक है। ये वाला सूट मुझे सबसे ज़्यादा सुंदर लगा तो इसको मैं सिल भी लूँगी और कल पहनूँगी भी, क्योंकि मुझे बड़ी जल्दी होती है सिलने की और फिर इसको पहनने की। एक सूट ये वाला था और मैं ये तीन सूट ही मेरे पास रह गए, चार लेकर आई थी। एक सूट ना सामने मेरे घर के सामने ही आंटी रहती हैं, उनको एक्चुअली मैंने दिखाए थे तो उनको वो सूट बहुत ज़्यादा पसंद आ गया तो उन्होंने वो ले लिया है। बोल रही हैं कि तुम तो मार्केट जाती रहती हो ना तो तुम दोबारा ले आना। ये दूसरा वाला जो सूट था उसकी स्ट्रिप वाली डिज़ाइन है, उसका बॉटम ग्रीन था। ये वाला जो सूट है ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था, लेकिन इसमें ना थोड़ा सा जब मैंने पूरा खोल के देखा है ना तो हल्का सा ना मिसप्रिंट है तो इसको मैं चेंज करके आऊँगी। तो ये था जी आज का मेरा रूटीन और कैसा रहा मेरा आज का दिन, वो सब मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरे व्लॉग्स में आपको कोई भी पार्ट अच्छा लगे तो एक लाइक करना तो बनता ही है और जो भी नए आते हैं मेरे चैनल पर विज़िट करने के लिए वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर इसी तरीके की वीडियोज़ के साथ में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Till then bye bye.